चलिए बनाते हैं Rasmalai Pitha. बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। कढ़ाई में एक बॉल, जिस बॉल से आप आटा, चावल का आटा देंगी, उस बॉल से एक बॉल दूध और तीन टेबलस्पून मैंने चीनी डाल करके इसको अच्छे से उबालेंगे। और चावल का आटा हम लोग यूज़ कर रहे हैं। उबाल देखिए आ गया है। अब इसमें एक बॉल चावल का आटा डाल देंगे और अच्छे से इसको चलाएँगे। जल्दी जल्दी ही चलाएँ इसको। देखिए इस तरह से, इस तरह से बनाएगा तो पूरा परफेक्ट इसका डो तैयार होता है। खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम रसमलाई की तरह लगेगा खाने में ये आपको। इस तरह से अच्छे से इसका डो बना लेंगे और इसको ढक देंगे कम से कम दस मिनट के लिए। देखिए दस मिनट हो गया है। अब इसका हम लोग अच्छे से डो तैयार कर लेते हैं। ठंडा हो चुका है, देखिए कितना अच्छा से ये मतलब मसला या थोड़ा गर्म रहता है तो थाली उली में थोड़ा सा चिपकने लगता है। ये ठंडा हो चुका है मेरा अच्छा से। अगर आपका डो मतलब कि थोड़ा हार्ड रहे तो आप इसमें पानी ऐड करके अच्छे से डो बनाइए, एकदम सॉफ्ट डो, तभी तो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट होगा रसमलाई की तरह आपका। देखिए कितना अच्छा से बन गया है ना। अब मैंने मावा लिया है, ये बाज़ार का मावा है, इसीलिए इसको इसको थोड़ा सा कढ़ाई में डाल करके भून लेंगे। मैंने एक बड़े बॉल से लिया था चावल का आटा, तो मैंने मावा लिया है अढ़ाई सौ ग्राम। अब इसको अच्छे से भून लेंगे, थोड़ा सा ब्राउन होने तक इसको भूनेंगे तो इसका ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। घर का तो मावा बनाइए तो खुद ही ब्राउन हो जाता है, उसका टेस्ट अच्छा रहता है। बाज़ार से लाया इसीलिए मैंने इसको भून लिया है। मावा मेरा तैयार हो गया। अब इसमें हम लोग पीसी हुई चीनी डालेंगे। आप चीनी अपने अनुसार से डालें। मैंने ते, तीन टेबलस्पून चीनी इसमें डाला है मिठास के लिए। आपको जितना खाना खा मतलब खाना उस हिसाब से डालिए। आप मतलब जो नहीं लेना चाहते चीनी वो ना, ना भी लें। अब थोड़ा थोड़ा सा मावा डाल करके इसका इस तरह से हम लोग इसको गोल कर लेंगे अच्छे से। जिस तरह से रसमलाई का रहता है ना बॉल, उस तरह से इसका बॉल बना लेंगे। देखिए इस तरह से एक और बॉल आपको बना के दिखाते हैं। इस तरह से हाथ से फैला लें, फिर इसमें थोड़ा सा मावा डाल दें और फिर इसको अच्छे से इस तरह से बंद कीजिए। बहुत ही आराम से बंद हो जाता है। और मावा थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो और भी आराम से। देखिए पहले वाला में मेरा मावा थोड़ा गर्म था, अभी ठंडा हो गया तो और भी अच्छे से हो रहा है। देखिए एकदम कितना अच्छा हुआ है ना, बहुत स्मूथ सा लग रहा है, एकदम रसमलाई जैसा।
इस तरह से सारे को बना कर देखिए मेरा दूध मैंने उबलने डाल दिया था। अब इसमें हरी इलायची मैंने तीन बुक्के डाला है इसमें कूट के और इसको चला देंगे। और इसमें हम लोग चीनी डालेंगे। आधा कप, एक लीटर मैंने दूध लिया है, फुल क्रीम वाला दूध, तभी तो उसका रबड़ी अच्छा बनेगा। इसको मैंने पहले से ही उबलने के लिए डाल दिया था। थोड़ा दूध मेरा जल भी चुका है, देखिए पीठा एकदम तैयार है। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में, मिठाई से कम नहीं लगता है खाने में। इस तरह से आप भी कभी बना के देखिए। केसर मैंने फूलने डाल दिया था दूध में। दूध में उबाल भी आ चुका है फिर से। अब पीठा को डालते जाएँगे, एकदम उबले हुए दूध में डालेंगे। इस तरह से थोड़ा सा केसर का दूध भी इसमें ऐड कर देंगे हम लोग। देखिए दस मिनट हो चुका है इसको उबलते हुए और मेरा पीठा एकदम तैयार है। अब इसको हम लोग प्लेटिंग करेंगे। इस तरह से प्लेटिंग कीजिए, ठंडा होने पे प्लेटिंग कीजिए तो बहुत ही टेस्टी लगता है। गर्मा गर्म उतना अच्छा नहीं लगेगा, ठंडा में बहुत अच्छा लगता है खाने में। ये मेरा ठंडा हो चुका है, तब प्लेटिंग कर रहे हैं। अब थोड़ा सा इसमें केसर का दूध डाल देंगे। आप नहीं अलग से लेना चाहती हैं तो नहीं डालें। इस तरह से। अब देखिए कितना सुपर सॉफ्ट हुआ है। अभी आपको हम काट के दिखाते हैं। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यम्मी बना है। आप भी इस तरह बनाइए, खाइए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। इतना दूर देखने के लिए थैंक यू.